नरेंद्र मोधी ने क्या किया केजरिवाल जी ने क्या किया जूट बोलके देखिया बार आईतिहास है जूट बोलके वो सत्ता में आए हैं नरेंद्र मोधी जी ने दो करोड युवाओं को रोजगार देने का जूट किसानों को सही दाम देने का जूट economy को खड़े करने का जूट केज रिवाल जी ने Congress Party के बारे में जूट बोलकर ये लोग सत्ता में आए है जो जूट बोलकर सत्ता में आएगा मैं आपको बता रहा हूँ वो आपके लिए काम कर ही नहीं सकता उसमें वो ड्रिश्टी नहीं है जो आपके लिए काम कर सकता है वो सिर्फ एक चीज के बारे में सोचते हैं अपने सत्ता के बारे में अपने पावर के बारे में और कुछ सोच नहीं है और जो भी उनसे बुलवाना हो चाहे केज रिवाल जी हो चाहे मोधी हो मोधी जी हो जो भी आप उनसे बुलवाना चाहो सत्ता के लिए जो भी बुलवाना चाहो वो बोल दें मगर प्रदेश को बनाने के लिए देश को बनाने के लिए विजिन की जरुवत होती है शब्दों से नहीं बनता सोच की जरुवत होती है मुझे आप बताईए केजी वाल जी ने कितने नए स्कूल खोले जीरो मुझे आप बताईए केजी वाल जी ने कितने फ्लावर बनाए मुझे आप बताईए एरपॉर्ट कितने बनाए मुझे आप बताईए मेट्रो कितनी बनाए यह सचाई है वीडियो पसंद आये तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकॉन पर ग्लिक कीजिए और हाँ इस वीडियो को लाइक करना ना भूले फेस्बुक से जुड़े रहने के लिए फेस्बुक पर dnx tv सर्च करें ट्वीटर से जुड़े रहने के लिए ट्वीटर पर dnx tv सर्च करें ज्यादा जानकारी के लिए हमारी वेबसाइट www.danandini.in पर लॉगिन करें